नमस्कार साथियों, आज हम बात करेंगे भाई दुबई में भी घोटाले होने लग गए हैं। जी हाँ साथियों, दुबई में एक, एक चला भी था, उसका नाम तो शायद मैं भूल गया। उसमें लकी ड्रा में टिकट खरीदना होता था, उसमें मोटा इनाम मिलता था, वो तो जेन्युइन था। उसमें रजिस्ट्रेशन करवाना होता है, लाइसेंस और उससे सिस्टम वो काम होता है, तो वो लीगल काम था, वो लीगल काम था। उसमें काफ़ी लोगों को करोड़ों की लॉटरी भी निकली है, जिसमें लगभग तीन से चार तो इंडियन लोग थे जिनकी किस्मत पलट गई, करोड़ों में वो हो गए। जी हाँ साथियों, अखबार में भी देखा होगा, सबको पता ही था। सेम उसी की नकल होती है, जैसे बिग बॉस की नकल होती है ना इंडिया में, या फिर केबीसी की नकल होती है इंडिया में, उसी के नाम से लोगों को बेवकूफ़ बनाया जाता है। तो सेम सिस्टम दुबई में लोगों ने अपना लिया। जी हाँ साथियों, सात लोगों को दुबई पुलिस ने पकड़ा है, अबू धाबी और शारजा पुलिस ने। पूरी डिटेल से बात करेंगे। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर करें, चैनल सब्सक्राइब कर लें, फेसबुक पेज वाले भाई पेज को फॉलो कर लें, ताकि आपको गल्फ कंट्री से रिलेटेड सही इन्फॉर्मेशन मिलती रहे। तो बता दूं, नकली पुरस्कार घोटाला एक तरह से नकली सिस्टम बनाया जाता है इनकी तरफ से। इनकी इनके पास लगभग उन्नीस बीस मोबाइल पकड़े हैं और 800 से 900 सिम पकड़ी गई है। सिम कार्ड होता है, अलग अलग सिमों से लोगों को मैसेज भेजना। जी हाँ साथियों, इन सबको पता है यार कि यहाँ पे ज़्यादा एशियन लोग रहते हैं, पाकिस्तानी, इंडियन सबसे ज़्यादा है, और नेपाली भी हैं, थोड़े बंगाली वगैरह वगैरह। उन लोगों के ये एक सीरियल निकाल देते हैं, सीरियल नंबर, सीरियल नंबर होते हैं मोबाइल नंबर, उनके नंबरों पे मैसेज भेजा जाता है नकली कि आपके आपके आ, आपने कोई लॉटरी खरीदी है, आपके पास इतना आपको इनाम मिला है, करोड़ों का आपकी लॉटरी निकल गई है, आप अपना अकाउंट नंबर, एटीएम नंबर दे दीजिए। इस तरह से इनका एक फंडा होता है। वो फिर जैसे बंदा झांसे में इनके आ जाता है, उनका एटीएम नंबर लेना या फिर उनका अकाउंट नंबर लेना, हैक करना, इस तरह से इनके सिस्टम में। या फिर ये बोल देते हैं कि आपके करोड़ों की लॉटरी निकली है, इसका दुबई सरकार को आपको पाँच परसेंट टैक्स देना होगा। आपको पता है यहाँ पे टैक्स लगता है। तो बंदा थोड़ा सा ज़्यादा खुश होने के चक्कर में भूल जाता है सब कुछ। वो जल्दी से हाँ अकाउंट नंबर दीजिए मैं पैसा ट्रांसफ़र करता हूँ, किसी से हज़ार दराम, किसी से दो हज़ार दराम, किसी से पाँच सौ दराम, इस तरह से ये लोग पैसा डलवाते रहते हैं। तो इनमें से कुछ एक्टिव लोग थे, पढ़े लिखे लोग थे, कुछ तो यार बेचारे अनपढ़ होते हैं, लेबर होते हैं, गए हज़ार दराम, एक महीने की तनख्वाह गई, वो भूल जाते हैं, अपने काम में लग जाते हैं। पढ़े लिखे लोग होते हैं, उनको पता होता है यार अपने साथ ठगी हुई है, तो वो फिर पहुंच जाते हैं, पुलिस कंप्लेन उन्होंने कर दी। तो फिर पुलिस ने एक्शन में, आपको पता है भाई दुबई की पुलिस एक्टिव है, वो तुरंत एक्शन में आती है। अबू धाबी शारजा संयुक्त अभियान चलाया गया, उनको फिर उनकी जांच की गई नंबरों के आधार पर, क्योंकि यार 800-900 नंबर थे, कोई ना कोई नंबर तो एक्टिव रहा है, उसकी लोकेशन उनको मिल गई। लोकेशन मिलने के आधार से उनको फिर उनके ऊपर छापा मारा गया। अजमान में एक जगह है अल रशीदिया, जी हाँ साथियों, ये लोग वहीं से ये पूरे सिस्टम को ऑपरेट कर रहे थे। लो, इनकी एक तरह से लोकेशन लगा के इनको पकड़ा गया, सात लोगों को गिरफ्तार किया गया है। इनसे 19 मोबाइल पकड़े गए हैं, 870 सिम इनसे पकड़ी गई है। जी हाँ साथियों, ये एक नकली सिस्टम चला रखा था, लोगों से लॉटरी के नाम से मैसेज भेजना, बदले में उनसे पैसे लेना, कैसे भी तरीके से, अलग अलग तरीके होते हैं, जैसा बंदे की सिचुएशन होती है उसी हिसाब से ये लोग बात कर लेते हैं। शॉर्ट में मेरा कहने का मतलब भाई यही है कि अगर आपके पास, आप यूएई में जॉब कर रहे हैं, आप कभी कहीं इंडिया में तो ऐसा भी, इंडिया में भी चल रहा है, आप सबको पता ही है, और अगर आप जॉब कर रहे हैं तो आपको इन चीज़ों का थोड़ा ध्यान रखना है। अगर आप इसके पास इस तरह के कोई मैसेज आते हैं तो ये बिल्कुल फेक हो सकते हैं। आप उनकी कोई आपको दिमाग ये रखेंगे, आपके पास अगर लॉटरी निकलती है तो कोई आपको बोलने के लिए फ़ोन नहीं करता कि आपके एक करोड़ की लॉटरी निकली है आप हमें हज़ार दराम डाल दीजिए, ये दो हज़ार डाल दीजिए, ऐसा कुछ भी नहीं होने वाला। अगर आपका, आपने कहीं लॉटरी लगवाई है, आपने कहीं से टिकट खरीदी है, अगर आपके पास कोई मैसेज आता है कि हम वहाँ से बोल रहे हैं, जहाँ से आपको भी लगता है कि आपने लॉटरी ली थी, टिकट ली थी, लेकिन वहाँ पे आपकी आपको जाके फिजिकली जाके आपको वहाँ पे जांच करनी चाहिए इस चीज़ की कि रियल में आपके साथ, रियल में आपके लॉटरी निकली है या आपको लोग बेवकूफ़ बना रहे हैं पैसा ठगने के लिए। तो बस ये जानकारी सिर्फ मोटिव था वीडियो आप तक पहुँचाने का कि ऐसे मैसेज आते हैं तो सावधान रहने की आपको सख्त ज़रूरत है, वरना आप भी ठगी के शिकार हो सकते हैं। मिलते हैं किसी अच्छी जानकारी के साथ नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।